हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब? मैं हूं आपके मैम Ilakranti और आज मैं अपने सभी प्यारे बच्चों के लिए लेकर के आई हूं एक ऐसा सेशन जिसमें आज आप लोगों को मैं गाइड करूंगी कि एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से कौन-कौन से डेरिवेशन आपको जरूर करके जाने हैं। एग्जाम का टाइम इतना नजदीक आ गया है कि बच्चों की फीलिंग मैं जरूर समझ सकती हूँ कि कितनी घबराहट हो रही होगी या थोड़ा बहुत डर तो लग रहा होगा, लेकिन इस घबराहट से आपको बिल्कुल बाहर लेकर के आएगी आपके मैम Ilakranti आज के इस गाइडेंस वीडियो में। तो बिल्कुल अंत तक जरूर बने रहिएगा और इस गाइडेंस वीडियो की शुरुआत हम करते हैं बिल्कुल आपकी इन फीलिंग्स के साथ। हार हो जाती है जब मान लिया जाता है, हार हो जाती है जब मान लिया जाता है, जीत हो जाती है जब ठान लिया जाता है, जीत हो जाती है जब ठान लिया जाता है। दिल से हार गए, दिल से हार गए या हार को मान लिया, तो सिर्फ मान लेने से ही हार हो जाती है, तो हार नहीं मानना है। और आज के इस गाइडेंस वीडियो में जो भी मैं आपको गाइड करूंगी उसके अकॉर्डिंग पूरा डेरिवेशन आप लोगों को हर चैप्टर का एक से लेकर के चौदह चैप्टर का पूरा डेरिवेशन आप लोगों को जरूर एग्जाम में करके जाना है। और शुरू करते हैं। तो सबसे पहले अगर हम पहले अध्याय की बात करें तो पहले अध्याय में विद्युत आवेश तथा क्षेत्र में आप लोगों को जो है यहां पर आप देख सकते हो कि कूलाम के नियम, ठीक है, कूलाम का नियम और इसका वेक्टर रूप, ये डेरिवेशन आपको जरूर पूछता ही पूछता है, तो ये आपको बिल्कुल लिख करके प्रैक्टिस करके जाना है, बिल्कुल देख कर जाना एग्जाम से पहले। द्विध्रुव की बात करें तो द्विध्रुव के लिए आपका अक्षीय और निरक्षीय स्थिति या भूमध्य रेखीय स्थिति में विद्युत क्षेत्र की तीव्रता के लिए डेरिवेशन डेफिनेटली आपको पूछता है। विभव का आपको शायद ना पूछे, पर यहां पर विद्युत क्षेत्र का आपको जरूर पूछेगा, क्योंकि अगले चैप्टर में हम विभव का भी डेरिवेशन करते हैं, राइट। इसके बाद हम आ जाते हैं गोलाकार खोखले गोले के लिए विद्युत क्षेत्र की तीव्रता यानी कि हमारा गॉस का नियम, तो गॉस का नियम भी आपका जो है विस्तृत से पूछे जाने वाले क्वेश्चन में डेफिनेटली पूछा जाता है। इसके बाद जब हम गॉस का नियम पढ़ते हैं तो वहां हम तीन अनुप्रयोग पढ़ते हैं, जिसमें से समतल शीट के लिए बिल्कुल आपको यहाँ पर विद्युत क्षेत्र की गणना करने के लिए आपको क्वेश्चन पूछता है, जो आप ई बटे ई बटे सिग्मा एप्सिलॉन not जो आप डेराइव करते हो, तो बिल्कुल ये पहले चैप्टर का हो गया, जो डेरिवेशन आपको जरूर देखना ही देखना है, ठीक है। इसके बाद जो है हम यहाँ पर इलेक्ट्रोस्टैटिक और आ, मतलब जो हम इलेक्ट्रोस्टैटिक पोटेंशियल और कैपेसिटेंस चैप्टर सेकंड चैप्टर में आपको जो है एक बिंदु आवेश के कारण यहाँ पर विद्युत विभव, ठीक है, एक विद्युत बिंदु आवेश के कारण आपको जो है विद्युत विभव यहाँ पर जरूर देखना ही देखना है। इसके बाद इसके लिए भी अक्षीय और निरक्षीय स्थिति का होता है डेरिवेशन, लेकिन अगर आप विद्युत क्षेत्र का विद्युत द्विध्रुव के लिए डेरिवेशन कर लेते हो तो वहां पर आपका विभव का डेरिवेशन भी कवर हो जाता है, सिमिलर काइंड ऑफ है, तो बिल्कुल आप दोनों को साथ में कर लेना, ठीक है, ज्यादा चांसेस है विद्युत क्षेत्र का पूछने का। इसके बाद समानांतर प्लेट संधारित्र, ये इंपॉर्टेंट है, ये आपका इस चैप्टर का सेकंड पार्ट होगा। समानांतर क्षेत्र समानांतर प्लेट संधारित्र जो बिल्कुल आपको पूछता है, जिसमें आप जो है यहाँ पर धारिता के लिए डेरिवेशन निकालते हो। इसके अलावा संग्रहित ऊर्जा की बात करी जाती है, जिसमें हम ऊर्जा के डिफरेंट डिफरेंट फॉर्मूला, तीन फॉर्मूला जो हम पढ़ते हैं, ये डेरिवेशन आपका सेकंड चैप्टर से। थर्ड चैप्टर की अगर हम बात करें विद्युत धारा, तो यहाँ पर जो है अनु अनुगमन वेग के बारे में हम पढ़ते हैं। तो अनुगमन वेग का जो डेरिवेशन होता है बिल्कुल ये आपको पूछता है एग्जाम में डेफिनेटली डिराइव करने के लिए, तो ये आपका क्लियर होना ही चाहिए। और इसके अलावा आपको जो है क्वेश्चन आ सकता है धारा और धारा घनत्व के बारे में, ठीक है। और इसके अलावा जो है यहाँ पर जो है अनुगमन वेग और विद्युत धारा के बीच में क्या रिलेशन होता है, तो अनुगमन वेग के फॉर्म में, अनुगमन वेग के फॉर्म में हम विद्युत धारा का जो रिलेशन निकालते हैं वो डेरिवेशन आपको जरूर करना है। जो आपको मैं आज इस सेशन में बता रही हूं, ये डेरिवेशन आपके पक्के हो जाएंगे तो आपका कोई भी पांच अंकों का प्रश्न छूटेगा नहीं, ठीक है। इसके बाद आ, हम पढ़ते हैं प्रतिरोधों का श्रेणी और समानांतर क्रम का जो हम डेरिवेशन करते हैं, ये बहुत ही आसान डेरिवेशन है, आपको ये डेरिवेशन जरूर लिख के प्रैक्टिस करने की जरूरत पड़ेगी, लेकिन प्रतिरोधों का श्रेणी क्रम और समानांतर क्रम बहुत ही आसान डेरिवेशन जो आपको डेफिनेटली बनेगा। इस चैप्टर में जो किरचॉफ का नियम है, देखो किरचॉफ से रिलेटेड आपको न्यूमेरिकल क्वेश्चन और इसके अलावा जो इसकी व्युत्पत्ति है ये दोनों ही पूछता है, तो दोनों के लिए आपको प्रिपेयर रहना है। और यही यही बात बिल्कुल लागू होती है प्रतिरोधों के संयोजन में श्रेणी क्रम और समानांतर क्रम के लिए। डेरिवेशन तो मैंने आपको बताया, बट पांच अंक के न्यूमेरिकल, पांच नंबर के न्यूमेरिकल इन दोनों टॉपिक से पूछते हैं। साथ ही साथ पोटेंशियोमीटर जो टॉपिक है आपका विभव मापी, जिनके सिलेबस में है जिनके में नहीं है, ठीक है, जिनके में नहीं है तो कोई बात नहीं, पर जिनके सिलेबस में है यहां से आपको जरूर इस साल न्यूमेरिकल क्वेश्चन जो है पूछ सकता है, तो रेडी रहना है आपको बिल्कुल। अगले चैप अगले चैप्टर में देखेंगे गतिमान आवेश और चुंबकत्व, यहां पर बायो सेवर्ट के नियम का अनुप्रयोग पूछता है, है ना। तीन अनुप्रयोग हो गया, एक तो जो है आ, तीन अनुप्रयोग हो गया, एक तो सीधे धारावाही चालक तार के कारण, और उसके अलावा जो है वृत्ताकार लूप के अक्ष पर या केंद्र पर, अक्ष पर या केंद्र पर, ठीक है। तो देखो अगर आप केंद्र वाला कर लोगे डेरिवेशन तो अक्ष वाला डेरिवेशन भी आपका कंसिडर हो जाएगा उसी में। और जब डेरिवेशन पूछता है तो हो सकता है कि कभी सीधे धारावाही चालक तार के लिए पूछे, लेकिन ज्यादातर ज्यादातर वृत्ताकार लूप के कारण पूछता है, अक्ष पर या केंद्र पर, तो ध्यान रखना है। एम्पियर का नियम, ठीक है, एम्पियर का नियम और इसका डेरिवेशन डेफिनेटली इस चैप्टर से इंपॉर्टेंट है। और एम्पियर के अनंत सीधे तार के कारण आपको चुंबकीय क्षेत्र कैलकुलेट करना, और यहां पर आपको जो है परिनालिका और टोराइड, परिनालिका और टोराइड ये इंपॉर्टेंट है। इसके बाद इसके बाद हम देखेंगे एक समान चुंबकीय क्षेत्र और विद्युत क्षेत्र में गतिमान आवेश पर बल, अब इस बल के लिए आपको न्यूमेरिकल क्वेश्चन पूछ सकता है, ठीक है। बल के लिए आपको क्या पूछ सकता है, न्यूमेरिकल क्वेश्चन पूछ सकता है, तो बिल्कुल ध्यान रखना है। इसके बाद हम बात करते हैं धारा प्रवाहित करने वाले कंडक्टर पर बल, ठीक है। तो इसका डेरिवेशन और इसका न्यूमेरिकल दोनों ही इंपॉर्टेंट है। जब हम बात करते हैं किसकी, एक समान चुंबकीय क्षेत्र में अगर कोई हम क्या रख देते हैं, कंडक्टर रख देते हैं। अब यहां पर जो है दो समानांतर के लिए भी हम पढ़ते हैं, बिल्कुल दो समानांतर इस तरीके से है, अगर एक दूसरे के समानांतर धारावाही चालक है और यहां पर एक दूसरे के कारण क्या किस तरह से वो बल का अनुभव करता है, और यहां पर जो है इसको हम प्रति लंबाई के रूप में भी लिखते हैं, ठीक है। तो इसका फॉर्मूला भी इंपॉर्टेंट है, कभी हो सकता है ये फॉर्मूला आपको ऑब्जेक्टिव में पूछे, पर पांच नंबर के प्रश्न भी इस टॉपिक से डेफिनेटली चांसेस है आने के, ये डेरिवेशन भी आपका होना चाहिए। इसके बाद टॉर्क का डेरिवेशन आता है, एक समान चुंबकीय क्षेत्र में टॉर्क का डेरिवेशन, ठीक है। बिल्कुल बल आघूर्ण के बारे में हम बात करते हैं, बल युग्म के कारण जो बल आघूर्ण लगता है ये डेरिवेशन। गैल्वेनोमीटर, गैल्वेनोमीटर के कारण आपका जो अमीटर में इसको कैसे कन्वर्ट कर सकते हो, वोल्ट मीटर में कैसे कन्वर्ट कर सकते हो, तो ये इस चैप्टर के डेरिवेशन हो गए। चुंबकत्व, चुंबकत्व और पदार्थ, इस चैप्टर में जो है, इस चैप्टर में जो है चुंबकीय द्विध्रुव के रूप में आपका जो लूप और चुंबकीय द्विध्रुव के कारण, मतलब आपका जो मतलब कि एक, एक सराउंडिंग में जो घूम रहा होता है उसके कारण जो हम डेरिवेशन करते हैं, घूमते हुए इलेक्ट्रॉन का चुंबकीय द्विध्रुव आघूर्ण जो हम फाइंड आउट करते हैं, ये डेरिवेशन आपका इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो इस चैप्टर से सिर्फ ये डेरिवेशन ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अब इसके अलावा जो है पैराडाया और फेरोमैग्नेटिक पदार्थों का ये जो है ये ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। लेकिन यहां पर जो है टॉर्क वाला में भी यहां पर जो है मतलब आप बिल्कुल ये डेरिवेशन कर तो सकते हैं, लेकिन ज्यादातर चांसेस है आपका ये जो द्विध्रुव आघूर्ण चुंबकीय क्षेत्र का जो निकालना है या पैराडाया या फेरोमैग्नेटिक मटेरियल यानी कि चुंबकीय पदार्थों के बारे में जो हम थ्योरीज करते हैं वो पांच नंबर का सवाल, तो ये दीर्घ उत्तरीय प्रश्न मैं आपको बता रही हूं, ठीक है। अब इसके बाद इसके बाद हम छठे चैप्टर की बात करेंगे, विद्युत चुंबकीय प्रेरण, ठीक है। तो विद्युत चुंबकीय प्रेरण में जो है आपका आ, यहां पर केवल और केवल जब हम बात करते हैं मोशनल ईएमएफ, ठीक है, मतलब मोशनल ईएमएफ की जब हम बात करते हैं या फिर प्रेरित विद्युत वाहक बल की हम बात करते हैं, ठीक है, और एक तो हम जो है स्वप्रेरकत्व और अन्योन्य प्रेरण की जो बात करते हैं, ठीक है, ये डेरिवेशन आपका पूछ सकता है इस चैप्टर से, ठीक है। इस चैप्टर का वेटेज आपका जो है छोटे क्वेश्चंस के लिए ज्यादा रहता है, बड़े क्वेश्चंस के लिए इतना ज्यादा नहीं रहता है। सातवां चैप्टर, अब यहां से आपका जो है आरएलसी सर्किट का डेरिवेशन और एलसी दोलन वाला डेरिवेशन आपका बिल्कुल बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। और ये आरएलसी सर्किट में जब अनुनाद का केस है, इस कंडीशन के लिए इससे न्यूमेरिकल और इससे डेरिवेशन दोनों ही पांच नंबर के पूछे जाने की बिल्कुल जो है आशंका है, ठीक है। और इसके अलावा जैसे मैंने एलसीआर का आपको बता दिया, तो इसमें काफी सारे कॉम्बिनेशन है एलआर एलसी, लेकिन आप अगर एलसीआर कॉम्बिनेशन कर लोगे तो वो सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण है, जिसमें आपको पर प्रतिबाधा और औसत शक्ति या जो भी सारी चीजें आपको कैलकुलेट करनी है उससे रिलेटेड, ठीक है। अब इसके बाद ये आपका अध्याय, अध्याय आठ है, ठीक है। तो अध्याय आठ विद्युत चुंबकीय तरंग, ठीक है। अब इसमें जो है आपको ज्यादा इंपॉर्टेंट है चुंबकीय वर्णक्रम, ठीक है। चुंबकीय वर्णक्रम आपको इंपॉर्टेंट है जो आपको बिल्कुल पढ़ लेना चाहिए, पर ज्यादा चांसेस नहीं है इसके पांच नंबर के लिए आने के, पर हाँ बिल्कुल अगर आएगा तो वर्णक्रम से आएगा, ठीक है। चलो इसके बाद किरण प्रकाशिकी की बात करें तो यहां पर बहुत सारे टॉपिक्स है जिससे आपको दीर्घ उत्तरीय प्रश्न पूछ सकता है। सबसे पहला इंपॉर्टेंट टॉपिक पूर्ण आंतरिक परावर्तन के बारे में जो है आपको क्रांतिक कोण से रिलेटेड और पूर्ण आंतरिक परावर्तन से रिलेटेड दीर्घ उत्तरीय प्रश्न पूछे जा सकते हैं। दर्पण सूत्र और इसका जो है आ, मतलब आपको जो है संख्यात्मक प्रश्न न्यूमेरिकल क्वेश्चन आपको पांच नंबर में पूछा जा सकता है। अब किसी लेंस के लिए लेंस मेकर सूत्र जो हम पढ़ते हैं one by F is equals to mu minus one, one by R one minus one by R two, ये इसका जो डेरिवेशन है ये काफी इंपॉर्टेंट डेरिवेशन है, तो ये आपको पूछ सकता है, ठीक है। इसके अलावा जो है प्रिज्म के लिए जो हम विचलन कोण निकालते हैं, ठीक है, उसके लिए भी हम डेरिवेशन करते हैं, है ना। तो ये प्रकाश का प्रकीर्णन वगैरह आपको छोटे क्वेश्चंस में पूछ सकता है, यहाँ डेरिवेशन में इतना ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, पर सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट तो आपका ये लेंस मेकर सूत्र, दर्पण सूत्र और पूर्ण आंतरिक परावर्तन आपका सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अब सूक्ष्मदर्शी और दूरदर्शी की अगर बात करें तो जितने भी सूक्ष्मदर्शी और दूरदर्शी से दूरदर्शी थियोरेटिकल क्वेश्चंस है, थियोरेटिकल क्वेश्चंस आपको दीर्घ उत्तरीय प्रश्न में पूछे जाने के चांसेस होते ही हैं। आपको सूक्ष्मदर्शी और दूरदर्शी जो आप पढ़ते हो, एक सरल सूक्ष्मदर्शी, एक संयुक्त, एक खगोलीय, एक आपको परावर्ती, जो इन चारों में से एक का आने का आप डेफिनेटली चांसेस होता है, ठीक है। चलो इसके बाद हम बात करते हैं किसकी, तरंग प्रकाशिकी की। तो तरंग प्रकाशिकी में आपका जो यंग डबल स्लिट एक्सपेरिमेंट है, ठीक है, यंग डबल स्लिट एक्सपेरिमेंट है एकल झिर्री के लिए भी और द्विझिर्री के लिए भी, ये आपका पूछा जाने का चांसेस रहता है। इसके अलावा जो है ध्रुवीकरण, पोलराइजेशन, इसके रिलेटेड आपको जो है यहाँ पर तीव्रता कैलकुलेट करने के लिए न्यूमेरिकल क्वेश्चन आ सकता है, ठीक है, तीव्रता कैलकुलेट करने के लिए। इसके बाद हम विकिरण तथा द्रव्य की द्वैत प्रकृति की चैप्टर की हम जब बात करते हैं तो यहाँ पर प्रकाश विद्युत प्रभाव, आइंस्टीन समीकरण वाला जो क्वेश्चन है, ये डेरिवेशन आपका आने का, आइंस्टीन समीकरण वाला डेरिवेशन आपका पांच नंबर में दीर्घ उत्तरीय प्रश्न में आने का चांसेस होता है। अब परमाणु की बात करें, परमाणु चैप्टर की, तो यहाँ पर अल्फा कण का प्रकीर्णन प्रयोग जो रदरफोर्ड जी के द्वारा किया जाता है और बोर का जो मॉडल है, ठीक है, बोर का जो परमाणु मॉडल है, जहां पर हम ऊर्जा स्तर और हाइड्रोजन स्पेक्ट्रम की बात करते हैं, लाइमन श्रेणी, बामर श्रेणी, ठीक है, इन सब श्रेणियों की जब बात करते हैं तो इसके रिलेटेड न्यूमेरिकल क्वेश्चन पूछने के चांसेस होते हैं, ठीक है। तो ये हो गया परमाणु। परमाणु के बाद हम नाभिक की बात करते हैं तो नाभिक चैप्टर में ये जो सब, ये जो सूत्र है आपका काफी इंपॉर्टेंट सूत्र है, जहां पर हमको अर्ध आयु, औसत आयु या अर्ध आयु ज्यादातर कैलकुलेट करने के लिए न्यूमेरिकल आता है।
न्यूमेरिकल आता है, ठीक है, संख्यात्मक प्रश्न आपको इसके लिए प्रिपेयर करना है। इसके बाद प्रति न्यूक्लियॉन बंधन ऊर्जा और द्रव्यमान संख्या से जुड़े हुए संख्यात्मक प्रश्न न्यूमेरिकल क्वेश्चन भी पूछने के बिल्कुल चांसेस होते हैं। थ्योरी में अगर बात करें तो परमाणु विखंडन और परमाणु संलयन से रिलेटेड आपको जो है थ्योरी क्वेश्चंस पूछ सकता है और बिल्कुल थ्योरी क्वेश्चन जो है नाभिकीय रिएक्टर से भी आपको पूछ सकता है। अब आखिरी चैप्टर है हमारा सेमीकंडक्टर, अर्धचालक के बारे में हम बात करें तो यहाँ पर जो हम सबसे पहले कंडक्टर ठो, ठोसों में ऊर्जा बैंड जो पढ़ते हैं, ठोसों में ऊर्जा बैंड से रिलेटेड दीर्घ उत्तरीय प्रश्न आने की आशंका है, बिल्कुल रहती है यहाँ पर आशंका, जिसमें हमको अर्धचालक, चालक और कुचालक तीनों के लिए हमको ऊर्जा बैंड के बारे में एक्सप्लेनेशन करना होता है। इसके बाद डायोड का फॉरवर्ड बायस और रिवर्स बायस, तो भाई ये पीएन जंक्शन डायोड आपका इंपॉर्टेंट है, उसका कैरेक्टरिस्टिक डायग्राम भी आप अच्छे से प्रिपेयर कर लेना। ये पूरी कंप्लीट थ्योरी आपको डेफिनेटली पांच नंबर का पूछेगा ही पूछेगा, ये तो डेफिनेटली पूछेगा, और इसका दिष्टकारी रूप भी है, ठीक है, तो अर्ध तरंग दिष्टकारी और पूर्ण, पूर्ण तरंग दिष्टकारी वो भी आपको बिल्कुल पूछ सकता है, ठीक है। इसके अलावा देखो वैसे ज्यादातर बच्चों के सिलेबस में ट्रांजिस्टर नहीं है, लेकिन अगर जिन बच्चों के सिलेबस में है तो कॉमन, कॉमन अमीटर वाला जो है, कॉमन अमीटर ट्रांजिस्टर जो है, कॉमन अमीटर ट्रांजिस्टर, ठीक है, या कॉमन बेस ट्रांजिस्टर, ये आप बहुत अच्छे से कर लेना, ठीक है। तो बस यही आपको जो है पढ़ना है, इतना ही डेरिवेशन अगर आप लॉन्ग टाइप के लिए प्रिपेयर करके चले जाओगे तो डेफिनेटली आपका एक भी क्वेश्चन मिस नहीं होगा, सारे क्वेश्चन आप जरूर कवर कर पाओगे। तो ये रहा आज का गाइडेंस जिसमें मैंने आप लोगों को बताया कि कौन-कौन से टॉपिक के आपको डेरिवेशन रेडी करने हैं चा-, पूरे चौदह चैप्टर के। तो I hope कि आपको ये सेशन बहुत अच्छा लगा होगा। कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताना है कि नेक्स्ट सेशन, नेक्स्ट गाइडेंस आपको किस टॉपिक पर चाहिए। मिलते हैं हम अपने लेक्चर्स में, और तब तक के लिए बाय बच्चों।